Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप Amazon ऐप से किसी प्रोडक्ट को ऑर्डर कर दिया है गलती से, अब उस ऑर्डर को आप cancel करना चाहते हो किसी रीजन के कारण, तो किस तरीके से Amazon ऐप से किसी भी ऑर्डर को आप cancel कर सकते हो, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। और साथ ही साथ ये भी बताएंगे फ्रेंड्स, अगर आपका ऑर्डर शिफ्ट हो चुका है उसे आप किस तरीके से cancel कर पाओगे। आज की इस वीडियो में मुख्य रूप से हम आपको तीन तरीका बताएंगे जिसके साथ फ्रेंड्स आप अपने shipped order को cancel कर पाओगे। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं shipped order को Amazon ऐप से कैसे cancel किया जाता है। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने Amazon ऐप को कुछ इस तरीके से ओपन कर लेना है। अब Amazon ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसी यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स your orders का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फर्स्ट नंबर पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स जिस भी प्रोडक्ट को आप ऑर्डर को cancel करना चाहते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर आपको उस पर क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक इस तरीके से shipped order हो गया होगा, तो इस तरीके से देखने को मिल जाता होगा। तो फ्रेंड्स यहीं पर आपको एक तरीका देखने को मिल जाता है ऑर्डर को cancel करने के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं अपडेट डिलीवरी एजुकेशन इस तरीके से लिखा हुआ आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर शेयर ट्रैकिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट कैंसलेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो एक एक तरीका है कि रिक्वेस्ट कैंसलेशन के ऑप्शन पर आप क्लिक करके इस ऑर्डर को cancel कर सकते हो, यानी कि shipped order को आप cancel यहाँ से कर सकते हो। एक तरीका तो ये हो गया। बट अगर आपके Amazon ऐप में इस तरीके से स्क्रॉल करने पर रिक्वेस्ट कैंसलेशन का ऑप्शन शो नहीं होता है, तो मैं अब आपको दूसरा तरीका बता देता हूं कि किस तरीके से ऑर्डर को cancel कर सकते हो। तो दूसरा तरीका है कि ऑर्डर को cancel करने के लिए यहाँ पर आपको एक मेनू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी मेनू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब मेनू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कस्टमर सर्विस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस कस्टमर सर्विस के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब कस्टमर सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक चैट विथ अस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और एक टॉक टू अस का देखने को ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आप बात करके Amazon के अधिकारी से अपने ऑर्डर को cancel करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टॉक टू अस के ऑप्शन पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। टॉक टू अस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से पेज देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सेलेक्ट अनदर ऑर्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से पेज देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपने इस ऑर्डर को इस तरीके से क्लिक कर लेना है। ऑर्डर को क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कैंसिल और रिटर्न एन आइटम का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको I want to cancel this item का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से पेज देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है मैनेज ऑर्डर का, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है और वेट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप इस पेज पर आ जाओगे। अब आपको अपने ऑर्डर को कैंसिल करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर रिक्वेस्ट कैंसलेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर पहले नहीं आता था फ्रेंड्स, अब आपका यहाँ पर आ जाएगा। इस पर आपको रिक्वेस्ट कैंसलेशन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कंफर्म कैंसलेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कंफर्म कैंसलेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट को आपने ऑर्डर किया था वो स्पीड हो चुका था, वो आपका यहाँ पर order cancel हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कैंसलेशन रिक्वेस्ट रिसीव्ड हो चुकी है। अब दो से चार घंटे के अंदर आपका यहाँ पर order cancel हो जाएगा। उसके बाद जो भी आपका रिफंड होगा यानी कि पेमेंट किए होंगे वो आपका पैसा आपके बैंक खाते में दो से चार घंटे में आ जाएगा। जैसे ही कैंसलेशन रिक्वेस्ट रिसीव हो जाती है आपका यहाँ पर order cancel हो जाएगा और आपका रिफंड आपके बैंक अकाउंट में दे दिया जाएगा। अगर आपने कैश ऑन डिलीवरी किया था तो फ्रेंड्स उस टाइम आपको तो आपको कोई भी प्रोडक्ट का अमाउंट नहीं मिलने वाला है, यानी कि रिफंड नहीं मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स अगर आपने पेमेंट पहले कर दिया था तो आपने आपके बैंक अकाउंट में रिफंड आ जाएगा। बट अगर ये सब करने के बाद भी आपका order cancel नहीं होता है फ्रेंड्स, तो आपका ऑर्डर जो भी कस्टमर अधिकारी लेकर आएगा यानी कि डिलीवरी बॉय लेकर आएगा, उससे बोल दीजिएगा कि मैं यहाँ पर अपने घर पे नहीं हूँ इस टाइम, उस ऑर्डर को मैं कैंसिल करना चाहता हूँ, तो वो प्रोडक्ट को आपके ऑर्डर को कैंसिल कर देगा आपके Amazon ऐप से। तो यहाँ पर जैसे ही आउट ऑफ डिलीवरी पर आ जाता है तो यहाँ पर रिक्वेस्ट कैंसलेशन का ऑप्शन आ सकता है, एक बार यहाँ पर चेक कर लीजिएगा, बट नहीं आता है तो जो भी डिलीवरी बॉय आपका प्रोडक्ट लेकर आएगा उससे बोल दीजिएगा कि मैं ऑर्डर को रिसीव नहीं कर सकता, मैं किसी दूसरे जगह आ गया हूँ, तो ऐसे में मैं ऑर्डर को कैंसिल करना चाहता हूँ, तो वो आपके ऑर्डर को कैंसिल कर देगा और रिटर्न आपके रिफंड जो भी होगा आपका बैंक अकाउंट में कर देगा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप Amazon ऐप से किसी भी प्रोडक्ट को अगर कैंसिल करना चाहो तो इसी तरीके से आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।